Hi everyone, my name is Seema और आप देख रहे हैं chicechemistry Kaksha. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UPPSC GIC mains exam की। तो इसका जो पैटर्न क्या होगा, क्वेश्चंस किस टाइप के पूछे जाएंगे, कितने क्वेश्चंस आएंगे, वो सब हम इस वीडियो में बात करेंगे। इससे पहले अगर हम बात करें gic exam के जो प्री एग्ज़ाम हुआ था तो उसका जो रिज़ल्ट है अभी तक नहीं आया है। हम सभी इंतज़ार कर रहे हैं कि रिज़ल्ट कब आएगा, पर अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है कि रिज़ल्ट कब आएगा। तो अभी फ़िलहाल हमारे पास सिर्फ एक ही चीज़ है कि या तो रिज़ल्ट आने का वेट करें, बट अगर हम देखें कि जो एग्ज़ाम की जो डेट है मेंस एग्ज़ाम की वो 19 दिसंबर है, जिसमें कि ज़्यादा टाइम नहीं बचा हुआ है, तो रिज़ल्ट आने का वेट नहीं कर सकते हैं। I hope आप लोगों ने स्टडी स्टार्ट कर दी होगी मेंस की। अगर आपने नहीं की है तो अभी से लग जाइए gic mains exam की प्रिपरेशन करने में। अगर आपके 50 प्लस मार्क्स भी बन रहे हैं तो आपको तैयारी कर लेनी चाहिए, क्योंकि सिंपली अगर हम बात करें gic प्री की, तो gic प्री में जहाँ तक है 23% जो बच्चे थे, सॉरी, thirty two percent, thirty two percent बच्चों ने लगभग ने पेपर्स दिया है, तो काफ़ी ज़्यादा संख्या नहीं है जिन कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया है। सो होप कर सकते हैं कि जो आपकी मेरिट है वो ज़्यादा हाई ना जाए। तो मेरिट क्या हो सकती है, लो रहने के चांसेस भी ही हैं, लेकिन एग्जैक्ट कट ऑफ क्या रहेगी वो कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है। ठीक है, हमें नहीं पता है कि जो हाईएस्ट मार्क्स हैं जो कैंडिडेट के वो कितने आ रहे होंगे। ठीक है, we just no कि 60 प्लस क्वेश्चंस बन रहे हैं तो आप सेफ जोन में हैं, बट अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है। तो मैं तो यही सजेस्ट करूँगी कि अगर आप मिनिमम जो कट ऑफ है वो अगर आप क्वालिफाई कर रहे हो तो आपको मेंस की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है और आप मेंस जो है उसकी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। देखिए, पढ़ाई जो भी आप कर रहे हो वो कभी वेस्ट नहीं जाती है, कहीं ना कहीं काम आ जाएगी। अगर बाय चांस ऐसा होता है कि आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो वो पढ़ाई आपकी वेस्ट तो कभी नहीं होगी। नेक्स्ट एग्ज़ाम में आपके आ, काम आएगी या फिर जो भी एग्ज़ाम आने वाले हैं उनमें आपको ज़रूर यूज़फुल होगी। ओके, तो अगर हम बात करें UPPSC GIC mains exam की, तो इसमें क्या होगा, जो एग्ज़ाम का पैटर्न है उसको एक बार समझ लेते हैं। तो gic mains exam में क्या होंगे, आपको दो एग्ज़ाम, दो पेपर मिलेंगे। ठीक है, दो पेपर होंगे। जो फर्स्ट पेपर है वो हिंदी का होगा और ये जो हिंदी होगी वो 100 मार्क्स की पूछी जाएगी। टाइम जो है 2 घंटे का टाइम आपको मिलेगा हिंदी के पेपर में। जो सेकंड पेपर है, सेकंड जो पेपर है वो सब्जेक्ट का होगा। आप जिस भी सब्जेक्ट के हो उस सब्जेक्ट के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। 300 मार्क्स का आपका ये पेपर होगा और इसका जो टाइम है वो 3 घंटे का होगा। ठीक है, तो एक ही दिन में मोस्ट प्रोबेबली आपके ये एग्ज़ाम होंगे। तो फर्स्ट पेपर जो होगा आपका हिंदी का होगा, जो सेकंड पेपर है आपके सब्जेक्ट का होगा, जिस भी सब्जेक्ट से आप हो। एग्ज़ाम जो है रिटन होगा, क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो अगर हम बात करें रिटन एग्ज़ाम जो होगा वो किस पैटर्न में होगा, तो सिंपली अगर हम बात करें फर्स्ट पेपर की, तो फर्स्ट पेपर जो है वो हिंदी का होगा। हिंदी में क्या है, हिंदी को दो भागों में डिवाइड कर दिया गया है, दो खंड में विभाजित कर दिया गया है। एक होगा व्याकरण, तो जो व्याकरण है हिंदी का वो पचास मार्क्स का आएगा, ठीक है। और जो बाकी हुए पचे पचास मार्क्स है उसमें क्या पूछा जाएगा, ऐसे पूछा जाएगा, यानी कि जो निबंध होगा वो पचास नंबर का होगा और जो व्याकरण होगा हिंदी, जो सामान्य हिंदी आप जनरल हिंदी बोल रहे हैं, वो जो होगी आपकी पचास मार्क्स की होगी। इस तरह से टोटल ये कितने का होगा, हंड्रेड मार्क्स का आपका क्या हो जाएगा, हिंदी का एग्ज़ाम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट की, तो जो आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट जो भी है वो सेकंड पेपर होगा और वो होगा थर्ड थ्री हंड्रेड मार्क्स का, थ्री हंड्रेड मार्क्स का होगा। और जो इसका टाइम होगा वो अभी बात की हमने, जैसे कि तीन घंटे आपको मिलेंगे आपके सेकंड पेपर के लिए, ऑप्शनल पेपर के लिए। अब हम बात करते हैं कि जो आपका पेपर होगा उसमें कितने क्वेश्चंस होंगे। तो जो एडवर्टाइजमेंट दिया हुआ था UPPSC ने GIC mains के लिए, उसके अकॉर्डिंग आपको टोटल कितने क्वेश्चंस मिलेंगे, तो इस पेपर में आपको टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। वो जो ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे वो तीन पार्ट्स में होंगे, ठीक है, तीन तरह के क्वेश्चंस होंगे जनरली अगर हम बात करें तो। तो जो पार्ट वन होगा उस पार्ट में आपको पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, पाँच क्वेश्चन होंगे। जो एक क्वेश्चन होगा वो ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होगा, यानी कि जो पार्ट ए में पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे उनमें से एक क्वेश्चन कितना होगा, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होगा। ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होगा, आपको लॉन्ग आंसर देना होगा। जिस तरह से हमारी यूनिवर्सिटीज़ में एग्ज़ाम होते थे तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि कुछ क्वेश्चंस हमारे लॉन्ग में पूछे जाते थे, फिर उसके बाद क्या आते थे, शॉर्ट क्वेश्चन होते थे, और शॉर्ट के बाद क्या होते थे, वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के आपको क्वेश्चंस लिखने होते थे। तो इसी तरह का जो पैटर्न है वो आपका क्या होगा, ये सब्जेक्टिव जो आपका पेपर है, ऑप्शनल जो पेपर है उसमें आपको देना होगा, इसी टाइप के क्वेश्चंस लिखने होंगे। तो साथ ही यहाँ पर आपको वर्ड्स भी बताए हुए हैं, कितने वर्ड्स, यानी कि जो आपको ट्वेंटी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन, एक लॉन्ग क्वेश्चन लिखना है, इसी तरह के जैसे एक क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होगा, इसी तरह के आपको पाँच क्वेश्चन लिखने होंगे। और जो हर क्वेश्चन है आपको ढाई सौ वर्ड मिनिमम, आपको ढाई सौ वर्ड तो उसमें लिखने होंगे, ठीक है। तो इसमें क्या दिया हुआ है, सॉरी मिनिमम नहीं, मैक्सिमम आपको ढाई सौ वर्ड तक लिखना होगा। अब ये आप देख सकते हैं कि मिनिमम होगा या मैक्सिमम होगा, मैं इस चीज़ में नहीं जा रही हूँ, लेकिन लिखा हुआ है कि ढाई सौ वर्ड, तो एटलीस्ट आपको ढाई सौ वर्ड तो उसमें लिखने ही होंगे। ओके, उसके बाद अगर हम बात करें पार्ट बी की, तो पार्ट बी में आपके कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, पाँच क्वेश्चंस पार्ट बी में भी होंगे, लेकिन यहाँ पर जो क्वेश्चन की मार्किंग है वो एक क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स का होगा, यानी कि पार्ट ए में भी पाँच क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, पार्ट बी में भी पाँच क्वेश्चन ही आएंगे। बट देखिए पाँच पार्ट ए में जो क्वेश्चन है वो ट्वेंटी फाइव मार्क्स का है, ठीक है, और आपको कितने वर्ड लिखने हैं, ढाई सौ वर्ड लिखने होंगे, टू फिफ्टी वर्ड्स आपको उसमें लिखने होंगे। लेकिन पार्ट बी में जो पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो ईच क्वेश्चन जो है वो फिफ्टीन मार्क्स का है और आपको जो आंसर है वो डेढ़ सौ वर्ड यानी कि वन फिफ्टी वर्ड्स में देना होगा। उसके बाद अगर हम बात करें पार्ट सी की, तो जो पार्ट सी है उसमें आपके कितने क्वेश्चंस होंगे, टेन क्वेश्चंस होंगे और हर क्वेश्चन जो होगा टेन मार्क्स का होगा। वेरी शॉर्ट क्वेश्चन टाइप का ये आपको होगा और फिफ्टी वर्ड्स में आपको इसका आंसर लिखना होगा।
ठीक है, तो इस तरह से देखें तो आप देखोगे कि एक क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव मार्क्स का, तो सबसे पहले आपको अपने एक स्ट्रेटेजी बनानी होगी। उस स्ट्रेटेजी में आपको देखना होगा कि एक क्वेश्चन जो है ट्वेंटी फाइव मार्क्स का है तो वो क्वेश्चन आपको कैसे लिखना होगा, और जो जो क्राइटेरिया इसमें दिया हुआ है वर्ड्स का, तो वो कितने वर्ड्स आपको कितने वर्ड्स लिखने हैं, ढाई सौ वर्ड्स भी उसमें पूरे हो जाएँ। तो इसके लिए आपको अभी से प्रैक्टिस करनी होगी। तो आपको क्या करना है, ए फोर सीट्स की जो आपको वाइट पेपर मिलते हैं ए फोर सीट के, तो वो आप ले लीजिए। उस पेपर को क्या करना है, जैसे मान लीजिए ये ए फोर सीट का आपका पेपर है, इसमें साइड्स में दो लाइन ऐसे खींच दीजिए, बीच में जो जैसा कि U P P P S C का जो एग्ज़ाम होता है उसमें होते हैं, तो क्वेश्चंस आप लिखिए और उसके बाद उसमें आंसर लिखिए इस तरह से। तो इस तरह से आप एक सीट्स बना लीजिए और उसमें अपने प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप अभी से प्रैक्टिस करोगे तो शायद आप मैनेज कर पाओ, क्योंकि तीन घंटे का टाइम है। आप सोच के देखिए तीन घंटे में आपको कितने क्वेश्चंस लिखने हैं, तीन घंटे में आपको ट्वेंटी क्वेश्चंस लिखने हैं, ठीक है। और उसमें भी आपको वर्ड लिमिट देख लीजिए, तो यहाँ पर कितनी वर्ड लिमिट्स हो रही है, यहाँ पर ढाई सौ वर्ड एक क्वेश्चंस के लिखने लिखना है। तो पाँच क्वेश्चन के लिए आप खुद सोच लीजिए आपको कितने ज़्यादा वर्ड्स आपको यहाँ पर लिखने पड़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करें तो पाँच क्वेश्चन के लिए आपके बारह सौ पचास क्वेश्चन आपको बारह सौ पचास वर्ड्स आपको यहाँ पर लिखने होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बारह सौ पचास वर्ड्स आपको यहाँ पर लिखने होंगे। देन उसके बाद अगर हम बात करें पाँच ही क्वेश्चन आपको कहाँ पर लिखने हैं, पार्ट बी में आपको करना है, डेढ़ सौ वर्ड्स है लिमिट है। और इसी तरह से यहाँ पर भी आपको क्या करने हैं, पचास वर्ड्स का एक क्वेश्चन लिखना है। तो इसी तरह से बात करें तो दस क्वेश्चन आपको लिखने हैं, यानी कि फाइव हंड्रेड वर्ड्स आपको यहाँ पर भी लिखने हैं। तो देखिए आपको कितना ज़्यादा लिखना है, तो जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे तभी। देखिए सबसे पहली जो ज़रूरी चीज़ यहाँ पर ये है कि आपको पेपर पूरा अटैम्प्ट करना है। जब तक आप पूरा एग्ज़ाम पेपर अटैम्प्ट नहीं करोगे तो आपके जो चांसेस हैं वो कम रह जाते हैं क्वालिफाई करने के। ये देखिए प्री जो एग्ज़ाम था आपका, जो प्री एग्ज़ाम था वो क्या था, क्वालिफाइंग नेचर है, ठीक है। उसको आप क्वालिफाई कर लोगे, वो उसके जो मार्क्स हैं वो मेंस में नहीं जोड़ेंगे। जो आपकी फाइनल मेरिट बनेगी वो रिटन एग्ज़ाम के बेसिस पे बनेगी। तो आपको सबसे पहले क्या देखना है कि आप पूरा पेपर अटैम्प्ट करो, ठीक है। ऐसा नहीं सोच सकते आप कि पांच क्वेश्चन आपने मान लीजिए लॉन्ग अटेंड कर दिए हैं और उसके बाद आपने शॉर्ट अटेंड कर लिए तो वेरी शॉर्ट आप छोड़ दिए, तो वेरी शॉर्ट आप छोड़ रहे हो यानी कि दस मार्क्स का एक क्वेश्चन, यानी कि दस जो क्वेश्चन है वो हंड्रेड मार्क्स के होंगे। आप हंड्रेड मार्क्स नहीं छोड़ सकते हो। जो पेपर है तीन घंटे, आप देखिए जब ऑब्जेक्टिव टाइप के पेपर को भी आप सॉल्व करते हो तो तीन घंटे जो होते हैं कब निकल जाते हैं पता ही नहीं चलता है, ठीक है। उसमें भी आपको वर्ड लिमिट दी हुई है कि इतने इतने वर्ड का आपको क्वेश्चन लिखना है। तो जब तक आप उस चीज़ की प्रैक्टिस नहीं करोगे तो तब तक आप पूरा पेपर अटैम्प्ट नहीं कर पाओगे। तो देखिए अभी तक जो हम एग्ज़ाम देते आ रहे हैं वो हमारे क्या होते हैं, वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, एम सी क्यू टाइप्स होते हैं। तो एम सी क्यू टाइप्स के जो क्वेश्चंस होते हैं उनको सॉल्व करने की एक अलग स्ट्रेटेजी होती है, उनको अटैम्प्ट करने की एक अलग स्ट्रेटेजी होती है। लेकिन जब आप रिटन एग्ज़ाम की बात कर रहे हैं तो रिटन एग्ज़ाम में आपको एम सी क्यू में जो स्ट्रेटेजी अपना रहे हो आप वो नहीं, आपको चीज़ें लर्न करनी होंगी, उसके साथ ही रिटन की प्रैक्टिस भी करनी होगी। तो जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपको जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलने, मिलेगा इस एग्ज़ाम में। तो ये एग्ज़ाम में आपको क्वालिफाई करने के लिए साथ में आपको हिंदी में ऐसे भी पढ़ना होगा और हिंदी का जो व्याकरण या जनरल हिंदी है वो भी पढ़नी होगी, वो भी काफ़ी स्कोरिंग है। इतना ज़्यादा टफ आपको हिंदी नहीं लगेगा। अगर आप हिंदी की एक सिंपल यूथ पब्लिकेशन की बुक आती है वो आप जिसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, अच्छा जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे वो आपको GIC के तो नहीं मिल पाएंगे, लेकिन जो अदर एग्ज़ाम हुए हैं जैसे ARO का एग्ज़ाम हो गया या फिर UP TET या CTET exam हो गया, इनमें हिंदी काफ़ी पूछी जाती है। SI के जो एग्ज़ाम होते हैं या फिर कांस्टेबल के जो एग्ज़ाम होते हैं उनमें जो हिंदी आती है उनके क्वेश्चंस आपको उसमें मिल जाएंगे। तो आप जब प्रैक्टिस करोगे तो पर्यायवाची शब्द हो गए या फिर जो भी मुहावरे हैं जो भी आपके सिलेबस में दिया हुआ वो आप अच्छे तरह से याद हो जाएगा। और ऐसा नहीं है कि हिंदी हम पहली बार पढ़ रहे हैं, हिंदी तो हमने क्लास स्कूल कॉलेज स्कूल्स में तो पढ़ी होती है, तो आपके लिए हिंदी का पेपर इतना टफ नहीं होगा। बस आपको जो निबंध जो आपने लिखा है उसकी प्रैक्टिस आपको बनानी होगी। जो भी जितने भी आपने निबंध के टॉपिक हैं उन टॉपिक्स को एक लिस्ट बना लीजिए, उसके साथ कोटेशन क्या यूज़ करने वाले हो, कहानी से स्टार्टिंग करोगे या कोटेशन से स्टार्ट करोगे, तो एक दो ऐसे हर टॉपिक पे आप लिख लीजिए। जो भी एग्ज़ाम में ऐसे पूछा जाए तो उस समय आपको सोचना ना पड़े कि इसमें मुझे क्या लिखना है, ठीक है। इस तरह से एक ड्राफ्ट आप बना के रखिए, तैयार करके रखिए, तो आपको काफ़ी हेल्प होगी। तो ये जो एग्ज़ाम हिंदी का जो एग्ज़ाम है या हिंदी का जो पेपर वो आपकी मेरिट बढ़ाने में या फिर ये कह सकते हैं कि जो आपकी रैंक आएगी मेरिट में आपको ऊपर लाने में आपकी काफ़ी मदद करेगा, हेल्पफुल रहेगा। साथ ही जो सब्जेक्ट का पेपर है, सब्जेक्ट के पेपर में आपको यही ध्यान रखना होगा कि आप पूरा पेपर अटैम्प्ट करो। आपकी जो फर्स्ट जो कोशिश होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाए वो पूरा का पूरा अटैम्प्ट करो, और वो जब भी आप अटैम्प्ट कर पाओगे जब आप उसकी प्रैक्टिस करोगे। तो जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतने ज़्यादा आपके चांसेस बढ़ जाएंगे एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने का। तो ये जो कुछ पॉइंट्स थे मैंने आपको बताए हैं, आप इन्हें फॉलो कीजिएगा। अगर आपको कुछ और एक्स्ट्रा लग रहा है कि आप वो भी ऐड कर सकते हैं तो वो भी ऐड कीजिए, और कमेंट करके बताइए कि हम या जो स्टूडेंट ये एग्ज़ाम दे रहा है उनको किस टाइप से और प्रिपरेशन करें तो उनको भी मदद मिले, ठीक है। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। Okay, thank you.